ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नवस्कार महुख फिरोज हास्मी मुंबई की ट्रेनों की अगर हम बात करें रहे ही थे लेकिन रविवार से मुंबई और महराश्ट के मानसून इतना बिगड़ गया कि पूरे मुंबई में जमा जम पानी बरसने से सडकों पर नदिया बहने लगा खास करके मुंबई की जो लोकल ट्रेन है वो 15 से 20 मिनट से चलाई जाने लगी लेकिन देरी से चलने के कारण स्टेशनों पर प्लेटफार्म पर पाउं रखने की जगा नहीं रही एक तो ट्रेन देरी से चलाई जा रही थी और दूसरी तरह भीर के चलते मुंबई और कलवा के बीच 4 लोग गिर गए और बताया जा रहा था घटना सुबा 10 बजे की है मुम्रा की महिला नाजमीन ट्रेन की सफर कर रही थी लेकिन मुम्रा और कलवा के बीच ट्रेन में भीर होने की वज़ा से वो दरवाजे के बाहर खड़ी थी सीधा जिसके कारण वो नीचे गिर गई सिर्फ नाजमीन ही नहीं इसकी सिकार हुई बलकि चार लोग गिर गए थे जिन में से तीन लोगों को हलका चोट आई थी लेकिन नाजमीन जो मुम्रा की रहने वाली वो पूरी तरह से घायल हो गई है हम जानते हैं पीडित परिवार की दुभरी कहानी और आखिर कैसे और क्यों गिरे गिरने की वज़ा क्या है नाजमीन इब्राहिम शेग मैं मुम्रा से चड़ी थी और कल्वा और मुम्रा के बीच में कहीं गीरी हूँ क्योंकि बेहोश हो गई मुझे नहीं मालूं तो फिर बाद में महां से होस्किटर लेकिया है मुझे क्या लगता आपको भीड बहुत थी और भीड बहुत थी एक्चुली और फिर मैं चड़ी जबी भी भीड थी और स्टेशन पे जो खड़ेते ना इतनी सारी भीड थी अगर वो ट्रेंच छोड़ती भी तो बाद में भी चंड़ने मिलता बोलकि क्या गेरेंटी थी परशान पेट पर बहुत जुकरा इसको नार बोच रहागा जागन पजिलागा पार कभी बहुत जाए है अगर यह जो बेड हो गोई थी जा बेड में सही गिरी नौट इसका गाड़ी पास गाड़ी पकड़ी चिना जादर काम पे जारी जोपने उसमें सही गिरी गरी जाज अखर्च आपगो है कालवा के बीश्या है क्या हुआ यूजionen पेड प्रेट प्रेयल जोगे बशें प्राइल के बीश्यों है उस्ते हूं वह तकर लग्दा घ्रेल पेड़ी अधर प्रेल के दैना लोकल ट्रीन ही यह अन्धिल इसलो बहुत रश्क थी हाथ को बहुत मुम्रा से निकले ठाने के लिए पॉलेज जा रहा हूं है थाने वेश्ट में पॉलेज है विश्व बहुत रश्टी ट्रेंड में हाथ पिसल गया और आपने सुना पीडित परिवार ने क्या का हम आपको बता दे मुम्रा से कलवा के दवरान यात्रियों के लोकल से गिरने की घटना जारी है एक बात ये भी है ट्रेन धीमी गती से चल रही थी लेकिन भीर इतनी थी कि अंदर जाने की जगा नहीं थी और मुम्रा और कलवा के बीच एक तर्नल है जहां पर घुमावदार मोड आता है और वहीं पर ये घटना घटी है शुबा दस बिज़े की घटना ह जखमी हालात में सिवा जी में एडमिट करा गया है जहां उनकी इलाज चल रहा है लेकिन एक बात हम और आपको बता दें आप अक्सर सुनते हैं कलवा और मुम्रा के बीच चलती ट्रेन से कोई गिर गया हास्सा हो गया तो जो लोग ट्रेन की सफर करते हैं इन जगों को ध् क्योंकि वहां पर घुमावदार मोड है और वहीं पर अक्सर ये घटना घटती है तो इसी के साथ समाज राजनिती से जुड़ी ही खबरों को देखने के लिए देखते रहें प्रहार टाइम से